अंगच पांड़े आप देखें नीज जोने भात और लेकर हाजी रहूं प्राइम नीज एट सेवन पे मिलांस के रूब बढ़ते हैं खबरों के और राची के प्रोजेक्ट भवन में कोविड-19 टिका करण और कालाज़ार की रोगताम को लेकर आहम बैठक हुई बैठक में सेम हमन सोरेन के साथ स्वास मंत्री बना गुपता भी मौजूद रहे और स्वास विभा के तमाम आलादिकारी भी जोरान मौजूद रहे बैठक में कोविड-19 टिका करण और शित स्विंकला प्रबंदन की तयारियों की मुर्ख्य मंत्री ने समिक्षा की बैठक में कोरोना टिका करण को लेकर स्विंक ने कई एहम दिशा निदेश भी दिये समिक्षा के बाद स्वास मंत्री बना गुपता ने का किराज के करीब देड़ लाख लोगों को पहले चर्ण में वैक्सिन मिलेगा वैक्सिनेशन अभियान में 6,000 कर्मियों को यह लगा बंदन की त्यारियों की समिक्षा की है कई आधिकारी इस दौरान मौझूद रहे और श्रीत स्रिंखला प्रबंदन के त्यारी की समिक्षा भी है और साथ इस साथ कालाज़ार रुक्थाम को लेकर भी लेकिन सबसे अहम था इस बैठक का जो मुद्दा वो था कोविंड-19 का ठीका करन और इसको लेकारी यह बैठ समिक्षा बैठक की थी उसमें चीफ सेकरेटरी साब हमारे प्रदान सचीव हम और हॉम सेकरेटरी साब थे तो उसमें जो आने वाला वैक्षीन है जिसके लिए आज मनी स्वास्त केंद्रे स्वास्त मंत्री आदर्निया हरस्वरदन जी ने भी वीडियो कॉन्फरेंसिंग की तो उसमें जो विशा निर्देश दिये गए हैं उस संबन में बात्चीत की गई उसके बाद जो काला जार जो हमारे संथाल परगना में 14 जीले में अभी है उसके अनुमूलन के लिए हम लोग क्या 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 कदम उठाये और उसमें क्या ब्यवस्ताय करें इसको लेके दो गंभीर विशय को लेके हम लोग की बैठाख हुई हैं हम लोग के राज में करीबन देड़ लाथ लोग ऐसे हैं जिनको प्रतम चरण में वेक्शिनेशन करने की आवश्चता है तो इसके लिए हम लोगों ने तैयारी भी कर ली है करीब 6,000 लोग ऐसे हैं जिनको हम लोग उसमें करीब 4,000 लोगों को ट्रेंड कर दिया गया है ताकि वो इंजेट कर सके और फिर 825 लोग ऐसे हैं जो लोग उनके सयोगी साती के रूप में काम करेंगे फिर वो जो है जिस टेंपरिचर में रहेगा वो टेंपरिचर में जहां जहां पर वो वैक्सीन को रखा जाएगा वहाँ बिजली की क्या बेवस्ता है फिर वहाँ जेनरेटर वगरा हैं कि नहीं हैं वहाँ पर और आवस्रक आवस्रकता हैं तेल पानी वगरा सब हैं कि नही वो सारी चीजों की समिख्या की गई है ताकि वैक्सिनेशन का जो टेंपरेचर है वो बहुत मज्ट होता है. वैक्सिनेशन जैसे ही आएगा तो उसमें चार आप जानते हैं चार तरीके से, सबसे पहले तो वो लोग हैं जो हमारे frontline worker है, जो हमारे Corona योद्धा है, दूसरे जो médical के लोग है, दूसरा हमारा जो supporting लोग है, जासे police के लोग है, home guardians के लोग है, और भी जो लोग है, और तीस्रा जिनको कही तरह की multi disease है, जैसे heart attack हो, या sugar, या high